नमस्कार दोस्तों, ElectricianSkills YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे विद्युत धारा के बारे में। विद्युत धारा क्या होती है और इसे कैसे बहती है, इसके क्या फॉर्मूले हैं और इसके बारे में आज हम पूरी डिटेल से इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। जब तक बने रहिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों सबसे पहले आता है विद्युत धारा के अंदर विद्युत धारा क्या है, इसे कैसे बहती है, इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो जब तक अगर आपने हमारे ElectricianSkills YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले आता है दोस्तों विद्युत धारा। विद्युत धारा किसे कहते हैं, ये क्या होती है, आइए हम इसके बारे में डिटेल से जानते हैं। तो सबसे पहले आता है दोस्तों विद्युत धारा के आवेश। आवेश क्या है, ये एक चार्ज है। चार्ज, चार्ज क्या होता है, चार्ज वो होता है जो करंट फ्लो करने में मदद करता है। जैसे कि अभी हम इससे समझते हैं कि आवेश, आवेश में प्रवाह की दर को धारा कहते हैं। तो आवेश क्या है दोस्तों, चार्ज है। चार्ज में प्रवाह, फ्लो होता है। फ्लो यानी बहना, एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहना, यही क्या होता है दोस्तों, फ्लो होता है। तो चार्ज का जो फ्लो होता है यही क्या होता है दोस्तों, विद्युत धारा कहते हैं इसे। अर्थात हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि एक सेकंड के अंदर, एक सेकंड में किसी चालक में प्रभावित होने वाला आवेश विद्युत धारा के बराबर होता है, विद्युत धारा के बराबर होता है। यह देखिए, इसे हम इस ये जो फॉर्मूला निकल के आया है ये इसकी परिभाषा से निकल के आया है। परिभाषा कैसे बनी है कि एक सेकंड के अंदर किसी चालक में प्रभावित होने वाला आवेश विद्युत धारा के बराबर होता है। जैसे मैंने अभी ये आप देख रहे हो आपके सामने ये लिखा हुआ है आई, आई यहाँ पे क्या है, करंट, और क्यू क्या है यहाँ पे, क्यू है कूलाम, कूलाम मीन्स चार्ज, और यहाँ पे टी क्या है, समय, सेकंड में। अब हम बात करते हैं दोस्तों धारा के बारे में कि जो धारा का ये जो सूत्र बना है I is equal to Q upon T, तो क्यू क्या है, आवेश, टी क्या है, समय। तो जो क्यू बटा टी है, जो यह है क्यू बटा टी, ये कैसे आया कि आवेश में, आवेश में प्रवाह की दर, प्रवाह की दर क्या है, टाइम, प्रवाह की दर क्या है, टाइम। ये आवेश में प्रवाह की दर को ही हम क्या कहते हैं दोस्तों, धारा कहते हैं। जो हमारी करंट करंट की डेफिनेशन निकल के आई वो क्या है कि किसी भी परिपथ में बहने वाला चार्ज की दर, बहने वाले चार्ज की दर किसके बराबर होती है? विद्युत धारा के बराबर होती है। अर्थात हम इसको इस प्रकार भी समझ सकते हैं कि जो ये है यहाँ पे Q, Q क्या है, मैंने अभी आपको बताया था Q क्या है। यहाँ पे Q है चार्ज, T है समय और I है करंट, करंट मीन्स विद्युत धारा। तो I think आप इसके बारे में समझ गए होंगे कि आवेश में प्रवाह की दर विद्युत धारा कहलाती है। अर्थात एक सेकंड में बहने वाली किसी चालक में प्रभावित होने वाली चार्ज विद्युत धारा के बराबर होता है। अब आता है दोस्तों विद्युत धारा का फॉर्मूला, कि जो विद्युत धारा का फॉर्मूला बना है वो कैसे बना है, तो इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले आता है दोस्तों I equal to Q upon T। ये हमने अभी सीखा था कि Q क्या है, आवेश में प्रवाह की दर किसके बराबर होती है, विद्युत धारा के बराबर होती है। अब यहाँ पे जो Q है, Q क्या है, चार्ज है, charge equal to I into T। ये फॉर्मूला हमने कैसे निकाला, ये इसी वाले फॉर्मूले से हमने इसको निकाला है। अब सबके समझ में आ गया होगा कि Q equal to I I और T कैसे आया है। I और T आया है इस वाले फॉर्मूले से, ऊपर वाले से। अब इसकी यूनिट की हम बात करें, यूनिट यानी क्या होता है, इकाई। इकाई क्या होती है, विद्युत धारा की इकाई ऐसा ही यूनिट में हम बात करें तो वो होती है एम्पियर। क्या होती है दोस्तों, एम्पियर होती है। तो विद्युत धारा की अगर आपसे कोई भी परीक्षा में प्रश्न पूछे कि विद्युत धारा की इकाई क्या होती है, तो विद्युत धारा की इकाई होती है एम्पियर। सबसे ज़्यादा परीक्षा में पूछे जाने वाला विद्युत के अंदर से इस वाले टॉपिक में से सबसे ज़्यादा यही प्रश्न पुटअप होता है कि विद्युत धारा की एसआई यूनिट क्या है। चार ऑप्शन आपको दिए होंगे, वोल्टेज, एम्पियर, ओम या इनमें से कोई नहीं। तो आपको सबसे जो इसका जो आंसर है वो कौन सा चूज़ करना है, एम्पियर। इसी प्रकार ये विद्युत धारा की एसआई यूनिट किसमें दिखाई है, एम्पियर में। अब आता है क्यू। क्यू क्या है यहाँ पे, चार्ज। क्यू चार्ज, चार्ज यानी चार्ज क्या, इलेक्ट्रॉन्स। चार्ज क्या है, इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दर, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दर ये क्या कहलाती है, विद्युत धारा कहलाती है। तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन्स पर कौन सा चार्ज होता है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स पर जो चार्ज होता है वो मैं आपको बता देता हूँ, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज होता है, हमेशा नेगेटिव। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है।
अब आती है दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन की परिभाषा कि एक इलेक्ट्रॉन के बराबर एक इलेक्ट्रॉन की क्या वैल्यू होती है, इसके बारे में जान लेते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन बराबर एक इलेक्ट्रॉन बराबर होता है 1.6 point सिक्स इंटू दस की घात माइनस के उन्नीस। अभी आप इसके अंदर देख रहे होंगे कि एक इलेक्ट्रॉन बराबर 1.6 point सिक्स इंटू दस की पावर माइनस के उन्नीस है। तो ये होती है दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन की परिभाषा, एक इलेक्ट्रॉन का वैल्यू कि एक इलेक्ट्रॉन बराबर कितने आ, मान होता है इसका। तो दोस्तों ये एक पॉइंट छः इंटू दस की घात माइनस के उन्नीस यह एक इलेक्ट्रॉन की वैल्यू है। अब आता है दोस्तों इसी फॉर्मूले से, इन्हीं फॉर्मूले से ये वाले फॉर्मूला निकल के आया है। नीचे जो सामने अभी आप देख रहे हो I equal to N E upon T, ये कैसे निकल के आया है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जिससे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर जो हमने जो ये U equal to N E, इसकी क्या मतलब है, क्यू मतलब क्या है, चार्ज। क्यू बराबर क्या है दोस्तों, चार्ज, चार्ज। और एन बराबर क्या है, एन बराबर अभी आप देखेंगे एन बराबर है यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं। और ई बराबर क्या है, ई बराबर है जैसे अभी आप सामने देख रहे हो, ई बराबर क्या है, इलेक्ट्रॉन्स, ई बराबर इलेक्ट्रॉन्स, एन बराबर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो आपको समझ में आ गया होगा Q equal to N E कहाँ से आया। तो एक जो चार्ज होता है क्यू होता है वो क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर। अब हमारा जो ये ऊपर वाला जो फॉर्मूला है अभी आप देख रहे हो ये I equal to Q upon T, ये फॉर्मूला हमने कैसे निकाला था, उस वाले परिभाषा से, जो विद्युत धारा की परिभाषा थी उसके आधार पर ये हमने निकाला था। अब Q बराबर हमने रखा है एन ई, Q बराबर हमने क्या रखा है देखेंगे अभी आप सामने, Q बराबर क्या है एन ई, और I equal to Q upon T यहाँ पे है। अब मैंने इसी, इसी से, इसी से मैंने ये वाला निकाला है। ये कैसे निकला, आई मैंने ऐसे कैसे रख दिया, Q मैंने ऐसे कैसे रख दिया, Q, Q जो है उसके बराबर मैंने ये वाला वैल्यू रखी है, ये वाली जो अभी आप सामने रख रहे, देख रहे हो, Q बराबर एन ई। तो यहाँ से आया है एन ई और T मैंने ऐसे कैसे रख दिया। तो यहाँ से निकल के आया है एक विद्युत धारा का अलग सूत्र, जो हम पहले सूत्र पढ़ते थे ओम्स के नियम के अनुसार, उससे अलग फॉर्मूला निकल के आया है यहाँ पे I equal to N E upon T. इससे भी हमारे जो क्वेश्चंस हैं उसको करने में काफ़ी मदद मिलती है। तो कुछ मैं एक ऐसे example लेता हूँ जिससे हमारे ये फॉर्मूले काम में आ जाए।
तो चलते हैं दोस्तों आगे की तरफ। आपने अगर ये फॉर्मूला अभी तक याद नहीं किए हैं तो ज़्यादातर दो फॉर्मूले हैं, I is equal to Q upon T और I is equal to N E upon T. ये दोनों विशेष तौर से आपको याद रखने हैं, इनसे ही आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सोल्व हो जाएंगे। अब हम आगे चलते हैं नेक्स्ट example की तरफ। मैं example निकाल लेता हूँ। ये वाला एक example है सामने, अभी आप देख रहे हो ये। तो दोस्तों ये example है, इसमें क्या है कि एक सेकंड में, अभी आप पढ़ेंगे ऊपर, एक सेकंड में एक एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है। कोई भी परिपथ है हमारा, उसके अंदर एक सेकंड के अंदर एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, तो उसमें बहने वाले कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, ये हमें इसमें निकालना है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू आपको निकालनी है इस फॉर्मूले के आधार से। तो सबसे पहले मेरे पास दो फॉर्मूले थे, I is equal to N E upon T और एक था I is equal to Q upon T, Q upon T ये था ना, क्यू अपॉन टी, क्यू बटा टी। तो उसी से हमने ये वाला जो फॉर्मूला निकाला है, ये इसी फॉर्मूले से निकाला है जो क्यू अपॉन टी वाला है, इसी से। अब हमारा जो क्वेश्चन में जो वैल्यू दी हुई है वो दी हुई है टी, टी मीन्स सेकंड, समय, समय हमारा दिया हुआ है और एम्पियर हमारा दिया हुआ है, धारा हमारी इसके अंदर दी हुई है कि इसके अंदर कितनी धारा बह रही है। तो दोस्तों इसके अंदर एक एम्पियर धारा बह रही है, आई की वैल्यू हमें पता है, टी का मतलब हमें पता है, एन ई हमें पता नहीं है। ई का वैल्यू मैंने अभी आपको बताया था कि ई का वैल्यू कितना होता है। आपको विशेष तौर से एक चीज़ वैल्यू आपको हमेशा याद रखनी है, एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस। ये वैल्यू आपसे बार-बार प्रश्न में पूछा जाएगा और हो सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस में आपको ये वैल्यू डायरेक्ट भी पूछ सकता है। तो आपको ये वैल्यू डायरेक्ट याद रखनी है कि एक इलेक्ट्रॉन बराबर के कितना होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन बराबर वन पॉइंट सिक्स इंटू दस की घात माइनस उन्नीस होता है। अब हमें इसके अंदर क्या निकालना है, एन। एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब हमने इस वाले फॉर्मूले के अंदर ये वाली वैल्यू पुट कर देनी है। कौन सी वाली, जो आपके सामने दी हुई है, ये रखी हुई है। एक तो एक सेकंड हमारे दिया हुआ है, एक एम्पियर हमें दिया हुआ है। अब मैंने इस वाले फॉर्मूले के अंदर आई की जगह एक एम्पियर रख दिया है और आई की जगह एक एम्पियर रख दिया है और मैंने टी की जगह भी एक, एक रख दिया है। एक सेकंड दिया हुआ है ना, ये वाला हमारे टाइम में दिया हुआ है कि हमें एक सेकंड यूज़ करना है फॉर्मूले में। तो हमने दोनों चीज़ें, ये सारी चीज़ें पुट अप कर दी है और ई की जो वैल्यू थी वो हमें याद करनी है। ई की वैल्यू ये हमने ऐसे कैसे रख दिया। तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये वज्र गुणन हो जाएगा, एक इधर चला जाएगा तो ये, ये दोनों क्या हो जाएंगे, एक हो जाएंगे। एक बराबर N into one point six into दस की घात माइनस उन्नीस ये हो जाएगा। उसके बाद में क्या होगा, कि जो एन गुणा में है वो इस तरफ जा कर के बटे में हो जाएगा। तो ये वैल्यू आपके सामने जो फाइनल वैल्यू है आपके सामने जो है ये वाली निकल के आ जाएगी, जो आपको सामने दिखाई दे रही है। ये वाली वैल्यू आपको सामने दिखाई देगी, एन बराबर six point two five into दस की घात अट्ठारह। तो इस एक सेकंड में एक एम्पियर धारा प्रभावित हो रही है कोई भी परिपथ में, तो उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स फॉलो करेंगे, कितने इलेक्ट्रॉन्स बहेंगे, तो उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बहेंगे छः पॉइंट पच्चीस इंटू दस की घात अठारह। ये इसकी वैल्यू है दोस्तों जो इसमें से निकल के आई है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको जो ये वाला जो फॉर्मूला है आपको अभी मैंने बताया है I equal to N E upon T, ये आपको बार बार परीक्षा में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिससे आपको इस प्रकार सॉल्व कर लेना है। तो I think आपको ये चीज़ें जानकारी समझ में आई होगी। तो जब तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करें एवं अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आपको और वीडियो भी मैं इसमें से अपलोड करता रहूँ। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे एक बेल आइकन है इस तरफ, उसको आप सब्सक्राइब करके ज़रूर प्रेस कर ले ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो जानकारी या वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू.